बहु मंजिला, बहु तली है, तो प्रेस्टी, तीन कल तो मुझे दिखाए दे रहे हैं इसके, मिलकॉल आजी, सामने है उद्यान है इसके, उद्वार है उसका पर तो बन भी लग रहे है हमेर महल, हमेर महल, हमेर महल, हमेर महल, हमेर महल में वो सामने गेट देख पा रहे हो, वो जो गेट है उसी शैली में ती तोडगडदुर्ग का मुख्यद्वार बना हुआ है कितना सुंदर पॉइंटी डार्च का गेटी बना हुआ है अंदर से कुछ देखने की कोशिच कीजिए सुंदर बालकनी और बालकनी का च्छत्र उसके उपर अंदर दिखा कुछ यहां पर देखिए यहां से नहीं देख पा रहें दिवार ची है कुछ बेलकोल बेलकोल रहे नीचे बढ़ा हुआ है जाली में पैटर्न के चीज़ का है हर जाली में अलग पैटर्न है आप पर कम तो देखिए देखिए यह ऐसी पॉंटिड आर्च है इसके उपर यह ऐसा डिजाइन है यह भी पॉंटिड आर्च है और उसमें वो देखिए यह ऐसे आधे रस्ते आर्च लाकर उपर स्लैब डाले गई है इस अंदर वाली दिवार के यहां पर आसपास में च्छत है एक कोई ऐसा लग रहा है यहां पर लोही है यह देखिए इंटरलोक पत्थरों को जोडने के लिए यहां से वी दिवार चूना नविंजी यह खाली चूना इसमें कुछ नहीं मिलाया गया देखिए बहुत कितना मजबूत है यह यह फिर मोर्टार हो सकता मोर्टार के लिए कुछ मिस्क भी क्या लिए हूँ पिछे भी एक दिवार ही दिखाए ते यहर इसमें से लेयर हो दिवार के को नवबूत है एकले कोई बिटका कोज दिए वह सकता यह बहरी सुरत साओ और लिए बहरी लेयर हो दिवार के लिए एक लोग सिसम यहां पर आपको देजने के लिए यहां पर देखिए लोग यह जार उतर दिवार के अंदर दिवार और यहां पर कुछ आर्च एक कुछ गुपत है गया उसके अंदर ऐसा लग रहा है कि कोई गुपत द्वार जो बाद में पत्थरों से बंद किया हो गया है छोट जागा है सामने खंडित सा भावन है एक द्वार है बड़ा सा उसका उसकी चत टूटी हुए चत्र उसका कि पॉइंटीड आर्च लिंटल पहले लिंटल डाला गया उसके बाद फिर पॉइंटीड आर्च बनाए गई है हाँ यहां पर चूल है जैसे नीचे दरवाजे उसी तरह देना तर्वाचे रहा होगा जी और इदर यह सतर रही होगी है यह लिंटल और इसकी ऊपर के आर्च टूटी हुए है हाँ सफाई कारे थोड़ा हुआ तो है आँपर जाड़ी काटी हुए है अभी फ्रेश्ली काटी है घुजनी पहले क्या ही होली का दैन के लिए काटी गई है प्लास्टिक को नडाल गया है बतेर टीटर तीटर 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 कि यह वह द्वार और यह यहां पर किले के दिवारे रही होगी अंदुरूनी दिवार इसके बाद में फिर इंप्री के लिए वहां से रहा होगा जैसे उधर महल है यह भी एक महल रहा होगा इस यहीं से अंदर महल में उसमें उसमें तत्राप एकम खंडित भावनमस्ति यहां भी खंडित भावन है यह चूल के लिए स्थान हां यह तो मंदिर के ही पिलर्स लग रहे हैं जैसा आभा नेरी में आमने देखा था कुछ-कुछ वैसे यह पिलर्स है आप एक बार इनको देखें नमीजी यह क्या चीज़ है यह शस्त्रदरन कर रहे हैं यह और कुछ है यह साइद वीना बजा रहे हैं और चारों तरफ अलग आपको आ करती इस तरफ कि अगर कि है है मनुश्य ही है और हाथ में दरेश जिसलाएं और नहीं कहcej जाए कि यह किस चीज गया करता है अब बता सकते हैं यह मेरे नुसार टब्ले किया करती है आप यहां से देखें उतस्पिप्रेवर्ण देकर कर ऐख और यह रोये विश्णु स्री राम यह विश्न की ही आगर्ति प्रवत को अगर्ति लग रही है हाथ उपर उठाते हुए परवत को अगर्ति आरपार दूसरे वाले तीन ही यहां भी द्वार यह कुछ अन्या करती यह युद करते हुए यहां से तलवार यह युद करते हुए आकरती है तो यह जो है ना यह तबले जैसा यह नगाड़ा है युद्वाला नगाड़ा युद्वाला नगाड़ा काति में रमान बार में क्या हुआ है आओ सेसो को शी कखा करके ईपलेक काके युद्वाला यह कुछ आवाल आओ यह तो चाहिए प्रीकंस्ट्रॉक्टिटीड है आया ना मिंधी एक बेनटों किजाओ बस कि यह अपर तक यहां तक इसके उपर तक इसका यहां तक है यहां तक है यहां गुपत है और यह यहां कुछ अलमारी वलमारी थी यह बिल्गुल इसका निकला हुआ है और टेड़ा जचा रखा है कुछ रिपेर का काम चल रहा है एक नवीन निर्मान हो रहा है यहां पर एक दिवार बने जा रही पत्थर में तो उसके लिए यहां लाइम मोटर बना जा रहा है तो नवीन जी एक बार सनबा लिए यह देखिए क्या-क्या यह यूज करें यह बजरी है बजरी को चान के यह एज डस्ट यूज करेंगे यह यहां लाइम मोटर बना पड़ा है और यह सूख के खराब हो जाएगा शीग रही है ऐसे पड़ा रहा तो यह बहुत ही टाइट जमा हुआ है यह लाइम मोटर इनका यह मशीन है देखिए यह मिक्सर मशीन है इनकी लाइम मोटर को मिक्स करने के लिए यह यह इंट का चूरा है जी इंठ का चू रही है बहुत फाइन नहीं पीसा गया इसको कुछ से इसमें मोटे मोटे कंड़ी मिक्स है यहां पर देखी यह इन्होंने भिगोया है क्विक लाइम को है इहां पर इसमें तो इसका जाल है ऑक जाल टा समोंग करके यह तो क्योंकि प्लांट के लिए कि इसमें और पूर्फ दूसरा टैंक की तीसरा यह इसमें कुछ लाल-लाल है यह गुड़ हो सकता है बिल्कुल गुड़ हो सकता है यह यह लाइम वाटरी लग रहे है और यहां पर यह कुझ लाइम को डूब हो आदेखिए यह चुने का दूब हो यह पर इन्होंने इसको ठी इस ने गुड़ से फर्मेंट किया है क्योंकि इसमेंसे दुर्गन दा रही है और इधर यह यह फाइन पार्टिकल्स था इसके दो इन्होंने यहां भी सक्ष्ण बनाए हुए है तो यदि कोई मिला हमे कारिगर तो उससे पूछेंगे, क्या-क्या है यहाँ पर टैंक्स में, और क्या रेश्यो लिया गया है, लाइम मोर्टार बनानानी के लिए, छले देखते हूं, ये कोई बवन है, इसी की एक प्राचीर बनाई जा रही है, इसी की दिवार बनाई जा आरिये